हेलो गाईज, वेलकम बैक टो मैं चैनल एक अनोखा स्वादविद गरिमा आज मैं इंडिया के सबसे पॉपलर डिश हैदराबादी चिकन बिर्यानी बनाने की रेसिपी लेके आई हूँ इस बिर्यानी की खासियत ये है कि ये बहुत ही फ्लेवरफुल होता है और इसके हर बाइट में आपको स्वाद मिलेगा तो आप अगर बिर्यानी खाने के शौकीन है तो वीडियो के एंड तक बने रहे क्योंकि मैं आपको इसे बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी तो आईए इस रेसिपी को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं जियन चिकन बिर्यानी बनाने के लिए सबसे पहले हम राओल में भी में ही डाला है और आ्ये समय उसके में इस गोलीं ब्राहन रखा हुआ है यह चार मीडियम साइज के अट О्टे के जाली आऊ से कeremiSAsoft के इसाने चोरवी लत शोते जब लेयरिंग करेंगे दम देंगे बिर्यानी के तो उसमें हम गार्णिश करेंगे इसके साथ ही इसमें अद्रक्लैसून का पेज डालेंगे यह तीन बड़े चम्मच है बारीक चॉप मैंने धन्या लिया हुआ है तो भी डालें इसके अलाव हम हाफ लेमन डालेंगे लेमन अब हम कुछ मसाले आड़ करेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग अल्दी हाफ टीस्पून लालमिश पॉर्डर वन टीस्पून दन्या पॉर्डर वन टीस्पून गरब मसाला हाफ टीस्पून इसमें हम केवडा वॉटर डालेंगे वन टेबल स्पून अब इन सारे मिक्षर को मच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इस मैरिनेशन में चिकन के पीसिस डालेंगे चिकन यहाँ पे हम 800 ग्राम यूज कर रहे हैं सब को डालेंगे अब इनिये हमें अच्छे मिक्स कर लेना है यहाँ पे मैने चिकन के पीसिस को अच्छे से मैरिनेट कर लिया है अब इसे आपको ढख के कम से कम एक घंदे के लिए जब तक हमारा चिकन मेरिनेट हो रहा है तब तक हम राइस के प्रपरेशन कर लेते हैं यहां पर मैंने तीन कप चावल लिया हुआ है यह बासमती राइस है इसको मैंने अच्छे से वाश करके आदे गंडे के करेब भिंगो के रखा हुआ था अब आईए हम इसके चावल को पकाना स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने एक पतीले में पानी ले लिया है और पानी में सबसे पहले हम इसमें एक तेश पत्ता डालेंगे इसके इलावा मैंने कुछ काले मिर्च लिए हुई है पान से चे और 1 टीजपून यहां पे मैंने जीरा लिया हुए है इन सबको हम डालेंगे और एक वॉयल आने का वेड करेंगे यहां पर पानी में बॉइल आना स्टार्ट हो गया है अब इसमें हम कुछ पूंदे रिफाइंड ओयल के डालेंगे एक चौथा यह नीबू करज डालेंगे इससे चावल बिलकुल वाइड और खिले खिले बनते हैं अब इसमें हम बींगे हुए चावल डाल देंगे चावल को हमें 70% ही पकाना है क्योंकि उसके बाद हम दब मी देंगे सारे चावल को डाल लें पीपर चला लें अच्छे से बीच बीच में आपको चावल निकाल के चेक करना है कहीं यह ओवर कुप न हो जाए नहीं तो सारे चावल तोट जाएंगे चावल को पकते हुए दो से तीन मिनिट हो गए है और ये अल्मोस्ट 40% पक चुके हैं कुछ दिर हमें से और पकाना है फिर हम गैस की फ्लेम को ओफ करेंगे चावल यहाँ पर हमारे अल्मोस्ट हो गए हैं ये 70% भी कुख हो गए हैं आपको मैं दिखा देती हूँ ये देखिये बहुत जादा भी ओवर कुख हमें नहीं करना है अब इस स्टेश पर हम गैस की फ्लेम को ओफ कर देंगे और एक स्ट्रेइनर की मदद से हम सारे चावल को स्ट्रेइन कर लेंगे और जो ये खड़े मसाले हैं वो हमें इसे निकालना नहीं है ये भी राइस में हमें रहने देना है तो हम इसे स्ट्रेइन कर लेता है नहाँ अब इसे हमें पूरा अच्छे से थंडा होने देना है उसके बाद हम इसके आगे की प्रॉसेस करेंगे यहाँ पर मैंने कढाई ले ली है सबसे पहले इसमें रिफाइन ओयल डालेंगे यह एक चौथाई कप है तेल को गर्म हो जाने दे अब इसमें सबसे पहले इसमें तेज पता डालेंगे एक बड़ी इलाइची यहाँ पर एक घंटे के करीब मैंने चिकन को मैरिनेट कर लिया अब यह सारा मैरिनेटेड चिकन हम एक के बाद ही कढ़ाई में डालेंगे सारे पीसे इसको डालने इसमें ते चिकन को हम मिक्स कर लेंगे सबको एक बड़ चला लेंगे अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे यह एक कप के करीब पानी है अब एक बॉइल आने दे इसमें सबको अच्छे से मिक्स कर ले और इसे ढखके हमें 70-80% कोट करना है चिकन को ढखके पकने दे सबको मिक्स कर लें बॉइल आना स्टार्ट हो गया है अब इसे हम ढखके लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे धीरे धीरे पकाएंगे तक हमारा चिकन पक रहा है तब तक आईए हम थोड़ा सीजनिंग कर देते हैं राइस में इसमें हम थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे अबका में उतना ही डालना है जितना चावल के लिए हमें चाहिए वन टेबल स्पून हम इसमें गरम मसाला डालेंगे इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें इससे क्या होगा कि हर बाइट में आपको अच्छा फ्लीवर मिलेगा सबको अच्छे 50% पक चुके हैं, हमें 20% के करीब और इसे पकाना है, इक दो बर इसे चला ले और इसे ढख के हम थोड़ा देर और पकाएंगे, यहाँ पर हमारा चिकन 70% को खो चुका है, पर पानी अभी काफी जादा है, इसे स्टेज पर हम थोड़ा सा इसका ग्रेवी ले लेंगे, किसी बरतर में से शिफ्ट कर लें और इस ग्रेवी को हम सालन के तोर पे यूज करेंगे, आपको जतना चाहिए आप उतना यूज कर लें, और इसके बाद हम पानी को थोड़ा और जलाएंगे, ताकि हमारी ग्रेवी जो है वो थोड़ी थिक भी हो जाए, अब फ्लेम को हम कर लेंगे, और इसे थोड़ा सा और पकाएंगे, चिकन के पानी को मैंने काफी हद तक जला लिया है, इसकी ग्रेवी भी देखिए, यह बिलकुल थिक हो गई है, पहले से, अब इस स्टेज में हम ग्यास की फ्लेम को ओफ करेंगे, और चिकन और राइस की अब हम लेयरिंग और उसके बाद हम दम देंगे, यहाँ पे मैंने वही सेम कडाई ले ली है, इसको मैंने अच्छे से वाश कर लिया है, और गैस की फ्लेम को हमें आफी रखना है, पहले हम लेयरिंग करेंगे, उसके बाद हम इसे दम देंगे, तो सबसे पहले हम इसमें देसी घी डालेंगे ये एक बड़े चम्मच मैं यहाँ पर देसी घी यूज कर रही हूँ इसे डाल ले और अब हम सबसे पहले इसमें राइस की लेरिंग करेंगे कुछ राइस हम पहले डालेंगे इसमें spread कर लें अच्छे से अब इसमें हम चिकन के पीसे डालेंगे तीन चार पीसे डाल लें चिकन के थोड़ा दूर दूर ही रखना है आपको यह मैंने डाल लिया अब हम fried onions डालेंगे जो हमने बचा के रखा था इसके बाद हम फिर से coating करेंगे राइस की अच्छे से ढख लें इसे अब हम फिर कुछ पीसे डालेंगे चिकन के फिर कुछ जूस जो हमारी ग्रेवी बची थी fried onions ऐसी हमें सारी लेरिंग कर लेनी है यह हमारी चिकन की last लेरिंग है यहाँ पे जो भी हमारे बचे हैं ग्रेवी वो सारे इसमें हम डाल लेंगे fried onions डाल देंगे अब जो हमारा rice बचा है वो सारा इसमें हम डाल लेंगे और सब तरफ से coating कर लेंगे अच्छे से चावल की fried onions डाल दें सारे कुछ धन्या पत्ती स्प्रिंकल करेंगे थोड़े से पुदीने के पत्ते भी डालेंगे इसमें हम तेज पत्ते हरी मिर्च गुलाब जल एक टेबल स्पून केवड़ा वाटर दे टेबल स्पून अब इसमें हम फूट कलर डालेंगे औरेंज और ग्रीन में यूज कर रही हूँ कहीं कहीं स्प्रिंकल कर लें इन सबको अब इसे हम फॉइल पेपर की मदद से सील करेंगे अगर फॉइल पेपर ना हो अवेलिबल तो आप आटे भी लगा सकते हैं इसके एज़ेज में अच्छे से इसको कोट कर लें अब हम ढक्कन की मदद से इसे ढक के अच्छे से एक बार प्रेस कर लेंगे और इसमें मैंने बुखत जरा सा पानी डाला है गैस की फ्लेम को हमें ओन रखना है अब इसमें हम कढ़ाई इसके ऊपर रखेंगे और हाई फ्लेम पे इसे हमें बॉइल करना है पानी को पानी जब बॉयल होने लगे तो 5-7 मिनट के लिए इसे हम दम देंगे पानी में हमारा बॉयल आना स्टार्ट हो गया है आप आवाज भी सुन सकते हैं और इसे अब हमें कम से कम 5-7 मिनट के लिए दम देना है और टेंशन वाली बात भी नहीं है क्योंकि यह नीचे से चिपकेंगे भी नहीं क्योंकि हम स्टीम दे रहे हैं और यह बिल्कुल प्रॉपर कुप भी हो जाएंगे साथ मिनट हो चुके हैं अब हम गयास की फ्लीम को ओफ कर देंगे और पांच से दस मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही रेस्ट पर छोड़ देंगे पांच मिनट हो चुके हैं अब आईए इसे हम एक बार खोल के देखते हैं कि फॉयल को भी हम हटा लेते हैं यह देखिए कि तो अच्छा आया है देखने में बहुत ही टैंप्टिंग लग रहा है एक पर मैं आपको पास से भी दिखा देते हूं यह देखिए इंदम कलरफुल मैं आपको इसे चला के भी दिखा देती हूं यह देखिए अंदर से बिल्कुल कोखो चुके हैं चिकन भी कोखो चुका है राइस भी हमारा कोखो गया है यह देखिए कितना सुन्दर लग रहा है देखने में आईए हम प्लेटिंग करते हैं इसकी मैंने यह आप एक प्लेट ले लिया है अब बिर्यानी को हम इसमें डालेंगे सारे बिर्यानी मैंने डाल ली है यहाँ पर अब इसमें हम देश पत्ता एक मिर्च कुछ फ्राइड अनियन्स पुदीने के पत्ते प्याज निम्बू और एक बॉयल एग हम डालेंगे जो सालन बनाया था वो भी मैंने रख दिया है और बिर्यानी खाने के लिए बिलकुल रेडी है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और कमेंट करना ना भोले और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मुझे सब्सक्राइब करना ना भो मिलते हैं आप सबसे मेरे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते